दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Yogesh E-learning YouTube चैनल पर। कवर करेंगे कई बड़ी महत्वपूर्ण खबरों को जो कि संबंधित होगी 7000 पदों पर नई TGT भर्ती 2023 के विज्ञापन को लेकर के। इसी माह इसका विज्ञापन जारी होने जा रहा है, जिसके बारे में बात करेंगे। साथ ही यूपी TGT और पीजीटी परीक्षा तिथि और सदस्यों की नियुक्ति को लेकर के हाईकोर्ट अपडेट के बारे में आज भी लगातार जबरदस्त अनशन देखने को मिल रहा है, जिसकी भी एक झलक को कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो सही और सटीक इंफॉर्मेशन के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लें। देखिए कई सारे हमारे भाई बहन ऐसे भी होते हैं कि जो कि अलग अलग राज्यों के रीट या फिर स्टेट के टेट वगैरह देने जाते हैं, इसीलिए जो ये खबर है ये जो है दूसरे राज्य से है, लेकिन कई अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी भी हो सकती है। हरियाणा सरकार इसी माह दोबारा विज्ञापित करेगी TGT के चौहत्तर सौ इक्कीस पदों पर भर्ती, और साल 2015 में जिन्होंने हरियाणा का टेट पास कर रखा है वो भी इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। देखिए जो इसका नोटिफिकेशन है ये 2022 सितंबर के माह में भी निकाला गया था, लेकिन कुछ कारणवश फिर इसके विज्ञापन को वापस कर लिया गया था और अब दोबारा से हरियाणा सरकार चौहत्तर सौ इक्कीस पदों पर इसी माह यानी कि जनवरी के माह में ही जो ये भर्ती का विज्ञापन है वो एक बार फिर से निकालने जा रही है। और कौन से कारण थे तो यहां पर देखने को मिलेगा कि भर्ती निकालने के बाद हरियाणा सरकार ने खिलाड़ियों के लिए भी तीन प्रतिशत कोटा तय किया था और इसीलिए हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग यानी कि एचएसएससी ने ये पद दोबारा से शिक्षा विभाग को वापस भेज दिया था। आयोग ने विभाग से तीन प्रतिशत आरक्षण के हिसाब से पदों को दोबारा से भेजने के लिए कहा है और अब विभाग ने तीन प्रतिशत कोटा भी यहां पर निर्धारित कर लिया है और जल्द ही इसको लेकर के नए सिरे से TGT की जो भर्ती है ये आपको देखने को मिलेगी चौहत्तर सौ इक्कीस पदों पर। तो यही वो कारण है जिसके चलते इस विज्ञापन को वापस किया गया था, लेकिन अब ये दोबारा से विज्ञापन जारी होने जा रहा है। तो जिसके पास एचटेट है वो इसके लिए आवेदन कर पाएगा। वही इसके बाद हम बात करेंगे यूपी TGT और पीजीटी परीक्षा तिथि सदस्यों की नियुक्ति को लेकर के, चूंकि आज का दिन काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, अभ्यर्थी भी आस लगाए बैठे हुए हैं। सुबह के भी वीडियो में बहुत सारे अभ्यर्थी ने जो है कमेंट भी किया था कि सर आज की हाईकोर्ट की अपडेट का क्या हुआ। तो देखिए जो है मुझे भी इन सारी चीजों की फिक्र रहती है कि जो है जल्द आपको इसको लेकर के अपडेट देनी है। तो इसको लेकर के मैंने जानकारी लेने का प्रयास किया, तो अभी ये मामला चल रहा है, कोई भी सटीक अपडेट मिल नहीं पाई है। आज ही दो मैटर लगे हुए हैं और दोनों ही मैटरों में चयन बोर्ड के अध्यक्ष महोदय को भी यहां पर उपस्थित होना था। एक मैटर में अध्यक्ष महोदय को भी उपस्थित होना था, वहीं दूसरे मैटर में यहां पर सरकार को जवाब देना है। तो जो है शाम पांच बजे तक इसको लेकर के स्पष्ट अपडेट आपको इसी चैनल के माध्यम से मिलने वाली है। वहीं हम रुख करेंगे आज के धरना प्रदर्शन की ओर। आज भी लगातार छात्रों के द्वारा अलग अलग गेटों पर अलग अलग छात्र संगठन के माध्यम से जो यहां पर कृमिक अनशन है वो देखने को मिल रहा है, उसी की एक झलक आपको यहां से देखने को मिलेगी। शीतला प्रसाद ओझा जी के माध्यम से मुख्य गेट पर जो यहां पर अनशन है ये जारी है।
से मैं अपील करना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश के तमाम नौजवान बेरोजगार भाइयों से शायद यह हमारी लड़ाई नहीं है, शायद पूरे उत्तर प्रदेश की है। अगर पोर्टल खुल जाता है, सीटों में वृद्धि हो जाएगी तो शायद उन चौदह लाख भाई बेरोजगारों की बेरोजगारी कुछ न कुछ तो दूर होगी। अगर आप बाईस हजार पद न जोड़ पाइए तो कम से कम पंद्रह से बीस हजार पद तो कर दीजिए। आप जानते हैं, अगर उत्तर प्रदेश चयन माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के माननीय वीरेश कुमार राय द्वारा यह संदेश भिजवाने का प्रयास किया जा रहा है कि मेरा अधिकार खत्म है।
तो दोस्तों इस प्रकार से लगातार आज भी जो धरना प्रदर्शन है ये जारी है। हालांकि अभी भी चयन बोर्ड मौन है, लेकिन आज अगर सरकार ही हाई कोर्ट में कुछ स्पेशल कर दे तो भी छात्रों को खुशखबरी मिल सकती है। जो भी अपडेट होगी आपको शाम तक दे दी जाएगी, सही और सटीक। तो ठीक है दोस्तों, आज का वीडियो यहीं तक, बहुत बहुत धन्यवाद।